आपका स्वागत है आज हम लोग एडिशन और फ्रेक्शन यानि भीनों का जोड़ का पार्ट नाइन देखेंगे आप में से किसी नई देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है जाकर आप देख सकते हैं 1-9 हम लोग देख चुके हैं 1-8 सॉरी आज हम लोग पार्ट 9 देखेंगे क्वोच्चन 1 है 4 whole 1 upon 3 प्लस 2 whole 1 upon 2 इसको हम लोग शॉल्फ करेंगे पहले हम लोग यह मिक्स फ्रेक्शन में है इसको हम लोग मिक्स फ्रेक्शन को चेंज करते हैं तो इस तो इससे हम लोग मल्टिप्लाई करते हैं 3 में और 4 में 3-4 जा 12 अब उपर वाले को add करते हैं 12 बाव 1 13 13 by 3 प्लस इसे यह दोनों में मल्टिप्लाई होगा 2-2 जा 4 अब उपर वाला add होगा 4-1-5 बाई नीचे 2 है तो 2 हो जाएगा अब हम लोग क्या करेंगे दोनों का LCM निकालेंगे तो इसका multiply कर देंगे LCM नहीं निकालेगा तो 3-2 जा 6 अब हम लोग इसका 3 का table पढ़ेंगे कितना time में आएगा तो 3-2 जा यह आएगा यानि cross multiplication करेंगे तो हो जाएगा या 3-2 जा 6 2 आया 2 से 13 में multiply हो जाए 13-2 जा 26 प्लस 2 में 2 से 6 में divide होगा table पढ़ेंगे तो 2-3 जाएगा यानि 3 यह आया यह दोनों multiply होगा तो 3 में 5 से multiply होगा 3-5 जा 15 अब यह add होगा add करेंगे तो 5 और 6 11 का 1 carry 1 1 2 3 1 4 by 6 यह हमलों का answer हो गया है 41 upon 6 next हमलों देखते हैं 5 whole 2 by 4 plus 3 whole 1 by 5 इसको हमलों सर्फ करते हैं इसका भी हमलों चेंज करेंगे mix section को तो 4 में 5 से multiply होगा 4 5 जा 20 और 2 को add कर देंगे 20 में 2 add होगा 22 by 4 plus 5 3 जा 15 और 1 16 by 5 इसका LCM निकालेंगे तो नहीं निकालेंगे तो multiply होजागा 4 5 जा 20 या cross multiplication करेंगे तो आ जाएगा 4 कर टेबल पढ़ेंगे कितना time में 20 आएगा 4 5 जाएगा 5 में इसमें multiply होगा 22 से 22 में 5 से multiply होगा 5 2 जा 10 का 0 1 carry 1 5 2 जा 10 1 11 plus है तो plus 5 कर टेबल पढ़ेंगे कितना time में 4 आएगा 5 4 जा 20 4 में 16 से multiply होगा तो 60 में 4 से multiply होगा तो कितना आजागा 64 अब दोनों को add कर देंगे 4 और 0 आड़ होगा तो 4 6 और 1 आड़ होगा तो 7 1 है तो 1 उसी तरह आजागा by 20 यही हम लोगा answer हो गया 174 by 20 next question हम लोग देखते हैं 3 whole 1 upon 3 plus 4 whole upon 2 plus 5 whole 1 upon 6 इसका हम लोग क्या करेंगे LCM निकालेंगे LCM निकालेंगे तो कितना आ जाएगा यह 3 के table में भी 6 आता है बड़ा नंबा है 2 के table में भी आ जाएगा 6 यानी LCM निकालेंगे तो कितना आ जाएगा? 6 आएगा अब निकाल कर भी देख सकते हैं 3 का table पढ़ेंगे कितना time में जाएगा तो 3 2 जा 6 2 आया 2 से 10 में multiply होगा 10 2 जा 20 पलस है तो 2 का table पढ़ेंगे कितना time में 6 आएगा तो 3 जा 6 3 आया 3 में 9 से multiply होगा तो कितना होज़ेगा 27 पलस यह दोनों सेम है तो यह उसी तरह यहाँ पर आजाएगा अब आड करेंगे 1 और 7 आड होगा तो 8 8 में 0 आड होगा तो 8 3 और 2 कितना होज़ेगा 5 5 आड़ तो 7 अपन 6 यानि 78 अपन 6 हम लोगा क्या एंसर आया इस तरह पोई भी एडिशन और फ्रेक्शन रहा है या कोई भी पोश्चन तो हम लोग बना सकते है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगए तो पिलिज आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें सेयर करें ठैक्स पर बाचिंग इस वीडियो